Chinmayananda case में छात्रा को लेकर आश्रम पहुंची एसआईटी। स्वामी चिन्मयानंद से की गई सात घंटे की पूछताछ। शाहजहांपुर के एसएस लॉ कॉलेज की छात्रा द्वारा पूर्व केंद्रीय राज्य मंत्री स्वामी चिन्मयानंद पर यौन शोषण का आरोप लगाए जाने के बाद एसआईटी ने स्वामी के खिलाफ शुक्रवार को कार्रवाई की है, जिसके चलते एसआईटी की टीम छात्रा को लेकर स्वामी के आश्रम पहुंची और छात्रा के आरोपों और रंगदारी के मामले में कई सवाल पूछे। इससे पहले भी एसआईटी स्वामी से सात घंटे पूछताछ कर चुकी है। इसके अलावा उनके वकील, उनके कॉलेज के प्रिंसिपल और अन्य स्टाफ से भी पूछताछ की है। बता दें कि एसआईटी ने चिन्मयानंद से सारे सवाल छात्रा और उसके आरोपों के बारे में ही पूछे थे। स्वामी ने उनसे जुड़े वीडियो का सच क्या है ये भी पूछा गया। साथ ही वो छात्रा को कैसे जानते हैं और छात्रा की ओर से लगाए गए दुष्कर्म के आरोपों के बारे में उनका क्या कहना है, ये सवाल भी पूछे गए हैं। इसके अलावा कॉलेज के हॉस्टल के कमरे में मिले साक्ष्यों के आधार पर भी पूछताछ की गई है। आरोपों के अनुसार जो साक्ष्य होटल के कमरे से गायब हैं उसको लेकर भी सवाल पूछे गए हैं। रिपोर्ट्स के मुताबिक चिन्मयानंद में सारे मामले को एक गहरी साजिश बताया है। उन्होंने कहा कि उनके मुख्य आश्रम की छवि खराब करने के लिए साजिश रची गई है। स्वामी का कहना है कि वो जल्द ही एक यूनिवर्सिटी बनाने जा रहे हैं, लेकिन कुछ लोग नहीं चाहते हैं कि वो बन पाए, इसलिए उनके खिलाफ पूरी साजिश रची गई है और उन्हें इस मामले में फंसाया गया है। इसको लेकर एसआईटी ने चिन्मयानंद से सारे सवाल पूछे और छात्रा को लेकर लॉ कॉलेज गए और वो कमरा खोला गया और कमरे में साक्ष्य के आधार पर भी पूछताछ की गई है।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.